अपने घर के बज़र्गों से सुना होगा अंधियारी चुल और उज्यारी चुल के बारे में आज महोवा न्यूज पूरी टीम जो कि अपने पिछले कारक्टर में बता चुकी थी कि आपको इस रहस्य में जो जगे है या अंधियारी चुल और उज्यारी चुल वहां पर लेकर जाएगी तो आज महोवा टीम अपने सफर में रवाना हो चुकी है तो चलिए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि कितने कटनाई उभरे रास्तों से होकर आज हमारी टीम यहां तक पहुचिए सफर को आगे पढाते हुए अगे को सुरू करेंगे और देखेंगे आखिर क्या है सत्यता इस अंद्यारी चुल के रहस्ट में में अगे को आगे कितने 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 का अ हमारी टीम यहां नहां वारी टीम यहां इस रहस्ट में में बढाई पहां तक पहांने हैं झाल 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 आखिरकार आज तक जो कहानियों में सुना था आज हमें उसको हकीकत में देखा मौके पर हम पहुँचे हैं और आप देख सकते हैं अंध्यारी चुल का रहस्त जो आपने सभी लोगों ने आप तक किताबों में पढ़ा होगा और कहानियों में सुना होगा देख सकते हैं कैसे चट्टानों के बीच में है यह अंध्यारी चुल और कैमरा थोड़ा सा उपर करके देखें कैसे यह चट्टाने दोनों पहाडों की बीच में ऐसा लगता है जैसे किसी ने इसको जोड दिया हो कि अद्धूद अधूद नजाना है महूबा का अंध्यारी चुल के बारे में आज तक यहां पर बताते है कि भक्ती यहां पर बहुत कम कोशेशों में लोग पहुंच पाए हैं और आज पूरी महोब निश्टीम यहां पर पहुँचिए और आप हमारे कैमरे में देख सकते हैं कि आज हम आपको लाइफ दिखा रहे हैं अंध्यारी जुलता सच्छी आगी जी आगी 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 चस्छी आगी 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 आपने देखा किसने कट नाई यो भरे रास्ते से पूरी टीम पहुच रही है पहुंची और और हम सबस्कूर रहे हैं यहां जाता है और अंध्यारी चुल रहा जाता है इसको और है महोवन एभिंश ती यहाँ पर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोजआ कर दो कर दो कर दो लगवक चार हजार फिट उबर आज महुवा न्यूश टीम आप पहुची है हम ले अपने दर्शों में आपको दिखा ले की कोशिश की अंध्यारी चुल के बारे में सालों से रहस्तिता लोग कहते थे अंध्यारी चुल कहां पर है आज महुवा न्यूश टीम वहां पर पहुची आगे की वक्या बताने से पहले हम आपक तो आप केमरे में देख सकते हैं इस अदबुद महोबे का नजारा दूर दूर दरास तक आपको ये चक्टाने पे और पहार दिख रहे होंगे दूर एक तलाब भी दिख रहा होगा इतना सुंदर किसी ने कलपना भी नहीं की होगी इससे पहले तो हमने भी कलपना नहीं की थ किसीी और आप देख सकते हैं सुन्दर महोबा का नजारा हमारे कैमरा पे, कितनी दूर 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 दग एक धुन ची चाही हुई है और पूरा का पूरा महोबा गृमाहोबा दिख रह है अब अंध्यारी चुल की बात करें इन कठनाई भरे रास्तों से होते हुए महोवा निउस्टीम आज टॉप एरिया पे पहुंची है और यहां से आप कुर नजारा देख सकते हैं हमने भी कोशिश की और जानने की कोशिश की वहाँ पर किया है अंध्यारी चुल का राज और आपने देखा किन कठाई भरे रास्ते से मिकलते हुए रास्ते में कुछ पढ़ाओ ऐसे जरूर्द पढ़े जहां कुछी भी नहीं दिख राता तो वहाँ टॉर्च और हम लोग सेफटी गार्ड की सायता लेकर उपर तक पुंचे तो लोग एडवेंचर करने के लिए यहां आ सकते हैं पर हम लोगों से कहना चाहते हैं तिर्फ भी लोग यहां पर पाहुचे जो सेफटी गार्ड जूश करते हैं सेफ्टी गाड के साथ में लोग आकर यहां का लोग तो ठा सकते हैं आगेर कार कैसा था यहां का पूरा आनद हमारे साथ पूरी टीम थी मों के पर तो एक सबसे पहले जो अद्बुत था हमारे साथ एक छोटा सा बच्चा गोलू नाम है उसका आप देखेंगे वो हैवी गोलू साथ साल का यह जो बच्चा है किस तरीके से इस चढ़ाई को हम लोग खुद मतलब आश्यर चिकत रह गए कि छोड़े से बच्चे ने किस तरीके से पूरी चढ़ाई हमारे साथ बिना किसी डर बिना किसी फै के पूरी कर लिए तो सबसे पहले वोगों से बात करने से पहले उस बच्चे से आपको रूबरू कराएंगे और जाएंगे इस बच्चे के अंदर चाह कैसे आई तो ये है आखिरकार वो गोलू, आप गोलू को देख सकते हैं, गोलू कितना मज़ा आया तुम बहुत है, गोलू तुम यहां पर क्यों आय थे, यहां क्यों आय थे, क्योंकि हम तलया में नहा नहीं आय थे, पापा के साथ, तलया में पापा के साथ तो आपने नहा लिया, उस आलिवियस तो जासी आल जी हमारे साथ में है एक आप लोगो ने सिस्प किताबों में पड़ा हैं कहानियों में सुना है अधियारी चुल के बारे में आज हमने और महुवानियू पूरी टीम न देखिया वागी बहुत कटिन रास्ता था वागी बहुत लोग अन्दू आप तो पापी साथ यहां के पूरे एडिया से वाकिव हैं तो लोगं किस तरिके से आसकते हैं और इसको इसको अर्फ कर आग। वह जहानकारी चाहिए है अच्छा आखे अगले सवाल कियो राते हैं कि अखेशी जैका फिमस क्यों है और यहाँ पर क्या माननेता एठी तो यहाँ पर जो गोर्ण बाबा का मंदिर है पहाँ पर पंडिकची है उन्चे जारेंगे हम पंडिकची यहाँ अपर यह बताईए य इस्थान की क्या माननेता मानी जाती है यहां पर मौनाता इसलिए मानने जाती है कि यह जो है यह शिद्ध बाबा का इस्थान है यहां पर गुरु गोरखनाथ जो थे इन्होंने यहां पर तपेश्चा की थी और बरतमान में यहां पर जो गुरु गोरखनाथ थे उनके नो न बहुत सारी ची रहसों से जुड़ा हुआ है और अंध्यारी चुल के बारे में आपको बताना चाहूंगा अंध्यारी चुल के बारे में लोगों को कहना था कि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति अपना हाथ तक नहीं देख सकता मतलब अंधिरय को आप समझ सकते कितरा अंधिरा र इस अधबुद महोबा करना जारा आपको केमरे में दिखाना जाएं और साथ में आप देखिए क्योंकि इसका जो रहस है इसका रहस है अधियारी चॉल और जियारी चॉल पार तो हमारी पूरी हो चुकी है क्या अधेरे से होते हुए सारे लोग तीम के साथ यहां पर पहुच अधियां मिलेंगी और क्या कर रहसों का राज मिलेगा अधियारी चॉल के ट्रेकिंग के बाद आप तीम पहुची है उज्यारी चॉल की यहां कि लोगों से जानने की पर पतक चलता है कि यह उज्यारी चॉल है और यहां पर रात्त्री में भी खलका फलका मतलब रोशनी टाइप की यहां पर रहती है ऐसा यहां की जानकारों का मानना है जिस तरीके से हमने पूर्व में देखा अंधियारी चॉल में जिस तरीके से अंधियारा रहता है वैसे ही यहां पर रोशनी रहती है और यहां पर अक्षर लोग कहते हैं कि हलकी कि रोशनी हमेशा देखने को मिलती है तो चलिए अब सफर को आगे बढ़ाते हैं और आपको दिखाते हैं आखिर क्या है ओज्यारी चुलका रैश्मी राज कर दो छलिए मेंट्यार कर संदितात्यां है तो ध मैंट्री अवरा राज़ को देखने को डेलuju हैं और आपको झाल झाल सफर को आगे बढ़ाते हुए हम आप पहुचे हैं उज्जियारी जो ये गुफा है इसके टॉप पर पहले हम दिखा चुके थे कैमरा परशन सिख्वा अंग्रोद करेंगे उस पहाल की और दिखाएं जंडा दिखेगा आप सभी दर्शकों को जो जंडा दिख रहा है वो अंध्यारी जुल जो कहा जाता है उसका टॉप था और अब हम कैमरा परशन से कहेंगे कि जंडा दिखाएं ये उज्जियारी जो गुफा है इसका टॉप है बताया जाता है दोनों के रहस्य के बारे में बताया जाता है कि जो उज्जियारी ये ग अपर जो देख सकते हैं पीछे आपको खट्रामट मिर्व दिख रहा होगा आप डेख सकते हैं यहां कि लोकेशन आप देखकर फुदमा अपने आपने आपने अवास कर सकते हैं कितना सुनदर है हमारा महुवा और महुवा न्यूज टीम का यही प्रयास रहता है कि महुवा में जो भी इतियासिक चीजे हैं उन सभी को हम आप से रूबरू कराएं आप तक दिखाएं और इन जो सारी चीजे हैं इनको एक ट्रेकिंग पॉइंट बनाएं इनको परेटन और तूरिज्मे के छेत्र में ले जाने का प्रयास महुवा न्यूज का हमेशार आए और कल फिर हम मिलेंगे एक नए इतियास के साथ एक नई जगे पर एक नए रहस्य के साथ महुवा न्यूज टीम कल फिर वहाँ पर होगी और आप सभी को ऐसी चीजों से रूबरू मैं इतना ही बागी खबरों के लिए देखते रहें पहुवा न्यूज